नाज़रीन आदाब, मैं हूं युसरा और आप देख रहे हैं MMC news India. नाज़रीन, आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर मुमताज़ आलम रिजवी साहब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के इलेक्शन लड़ने पर। मुमताज़ साहब, Minority Media Center में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है।
शुक्रिया।
मुमताज़ साहब, क्या दहशतगर्दी की मुलजिम साध्वी प्रज्ञा ठाकुर इलेक्शन लड़ पाएंगी?
देखिए, बीजेपी ने उन्हें उम्मीदवार बनाया है और जाहिर सी बात है कि बहुत सोच समझ के बनाया होगा। क्यों बनाया है उस पर बहस जारी है, लेकिन कुछ कानूनी पेचीदगियां ज़रूर पैदा हो गई हैं और वो जाहिर सी बात है कि वो सामने आएंगी। साध्वी_प्रज्ञा_ठाकुर देखिए, वो एक बहुत बड़े मामले में यानी दहशतगर्दी के मामले में मुलजिम है और अभी वो बाइज़्ज़त बरी नहीं हुई हैं, उनको बरी नहीं किया गया है, बल्कि बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जो उनसे जुड़े हुए हैं दहशतगर्दी के मामले में। और वो जो ज़मानत पर रिहा हुई हैं वो इस बुनियाद पर रिहा हुई हैं कि उनकी सेहत ठीक नहीं है। उन्हें बिल्कुल ठीक बात है कि एनआईए ने क्लीन चिट दी है, लेकिन इसके साथ-साथ ये सवाल भी पैदा हुआ है और कोर्ट में चल रहा है कि एनआईए ने यू टर्न लिया है, एनआईए ने यू टर्न लिया है। इसके अलावा गवाह जो जिन्होंने गवाहियां दी थी साध्वी के ख़िलाफ़, वो सब अपना मुंह मोड़ लिया, यानी उन्होंने अपना बयान बदल लिया। इसी के साथ साथ सीसीटीवी का जो फुटेज था जिससे ये पता चलता था कि साध्वी_प्रज्ञा_ठाकुर इसमें शामिल है दहशतगर्दी के हमले में, मालेगांव वाले मामले में, तो वो, वो भी गायब कर दिए गए। तो बहुत सारे सवालात हैं और इसके बावजूद बीजेपी जो पूरी दुनिया में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़ने का ढोल पीटती है, ढोल बजाती है, उसने एक मुलजिम को अपना उम्मीदवार बना दिया, सिर्फ इसलिए कि वो भगवा रंग है और ये कि वो राष्ट्रवादिता यानी हिंदुत्व की लड़ाई लड़ते हैं, हिंदुत्व की बात करते हैं। तो इसलिए ये सवाल ज़रूर उठ रहा है और तमाम अपोजिशन पार्टियां ये सवाल उठा रही हैं कि आखिर आपने इनको उम्मीदवार किस बुनियाद पर बना दिया और आप दुनिया को क्या जवाब देंगे, आप दुनिया को क्या बताएंगे कि हमने एक ऐसी मुलजिम को, ठीक है अगर साध्वी_प्रज्ञा_ठाकुर बाइज़्ज़त बरी हो जाती तो आप ज़रूर उनको उम्मीदवार बनाते और उनको पूरी दुनिया में घुमाते कि इनको गलत पकड़ लिया गया है, इसमें कोई एतराज़ की बात नहीं थी। लेकिन एक शख्स पर, एक खातून पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा है। हाँ, आपको मालूम है कि मालेगांव में जब धमाका हुआ था 2008 में, तो उसके बाद एक पूरी खेप सामने आई थी और ये बात आई थी कि ये भगवा दहशतगर्द हैं। ये भगवा इसलिए नाम दिया गया था क्योंकि बार बार ये सवाल उठाया जाता था कि मैं जानता हूँ, यानी हम मानते हैं कि मुसलमान दहशतगर्द नहीं होते, लेकिन जो भी पकड़े जाते हैं दहशतगर्द वो मुसलमान ही क्यों होते हैं, ये सवाल उठता था। तो जब ये सवाल के बीच में एक ऐसी तस्वीर सामने आई कि जिसमें कुछ ऐसे लोग जिनका ताल्लुक हिंदू वाहिनी या ऐसी भगवा तंजीमों से था, उनके चेहरे जब सामने आए तो फिर उनको ये रंग दिया गया। इसमें पी चिदम्बरम का भी बयान आया था, ये सैफरन टेररिज्म का नाम लिया गया था, पहली बार हिंदुत्व दहशतगर्दी का नाम आया था। इसको किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया कि आप किसी मज़हब से किसी दहशतगर्दी को जोड़ दीजिए। लेकिन सवाल ये है कि आप किस बुनियाद पर साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को उम्मीदवार बना रहे हैं, किस बुनियाद पे, कौन सी बुनियाद है? तो ये अपने आप में एक बहस तलब बात है और इस पे बहस होगी और इस पे बहस होनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही टर्निंग पॉइंट होगा कि अगर एक ऐसी खातून जिस पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगा हुआ है, अगर वो पार्लियामेंट पहुंचती है, खुदा न खास्ता हुकूमत बने और फिर वो मंत्री भी बन जाए, तो आप सोच सकते हैं कि इसका दुनिया पर क्या असर पड़ेगा। और फिर जो मुकदमात उन पर चल रहे हैं, क्या वो मुकदमे बाकी रहेंगे, क्या वो मुकदमे जो है ईमानदारी से चल पाएंगे? ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है जो न सिर्फ ये कि हिंदुस्तान के सामने है बल्कि पूरी दुनिया के सामने ये सवाल है। फिर दूसरी चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो कांग्रेस की तरफ से भी कही जा रही, दीगर पार्टियों की तरफ से भी कही जा रही है कि दरअसल साध्वी को उम्मीदवार बनाना और पार्लियामेंट भेजना ये कोई मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि ये मुल्क के ख़िलाफ़ है। और ये वही सूरत हो जाएगी कि जो पाकिस्तान में है, जिस तरीके से पाकिस्तान में दहशतगर्दों को फ़रोग़ दिया गया और आज वो हुकूमत मुसीबत में रहती है। आए दिन जो है वहाँ पे कत्ल गारत गरी होती है, कहीं चौदह लोग मार दिए जाते हैं, कहीं चालीस लोग मार दिए जाते हैं, कहीं कुछ धमाके होते हैं। तो वही सूरत जो है हिंदुस्तान में पैदा हो जाएगी। कांग्रेस के तर्जुमान मीम अफजल साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि ये बिल्कुल ऐसे है कि जैसे दाइश को फ़रोग़ दिया जाए और बाद में फिर वो मुसीबत बन जाए। तो खुदा के लिए कम अज़ कम ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये वाकई मुल्क के लिए ख़तरनाक है। जी
मुमताज़ साहब, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ लोग कोर्ट गए हैं, इस पर इलेक्शन कमीशन क्या कोई कार्रवाई करेगा?
देखिए, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के ख़िलाफ़ जो मुतासरीन हैं उनमें से मालेगांव के, उनमें से एक साहब गए हुए हैं कोर्ट और उन्होंने ये कहा है कि साध्वी प्रज्ञा ठाकुर इलेक्शन नहीं लड़ सकती, और उसकी वजह यह है कि साध्वी प्रज्ञा ठाकुर सेहत ख़राब होने की वजह से ज़मानत पर रिहा की गई हैं।
और अगर किसी की सेहत ख़राब है तो फिर वो इलेक्शन कैसे लड़ सकता है? यानी ये ड्रिल बात हो गई, यानी आपकी सेहत ठीक है तो फिर उनको जेल में रहना चाहिए। तो इसी को लेकर के वो गई हैं। तो बहुत मुमकिन है कि जिस तरीके से हार्दिक पटेल को रोका गया था इलेक्शन लड़ने से, मुमकिन है कि उसी अंदाज में साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को भी इलेक्शन लड़ने से रोका जाए। लेकिन अब ये देखना है कि इलेक्शन कमीशन इस पर क्या करता है और ख़ुद अपोजिशन पार्टी क्या इसको किसी तरीके से ले रही है। जी।
मुमताज़ साहब, आखिर बीजेपी ने साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को ही क्यों है उम्मीदवार बनाया है? इसके अलावा उनके पास कोई अच्छा चेहरा नहीं था?
ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपने किया है कि वाकई अगर देखा जाए तो बड़ी हैरत होती है कि जिस मध्य प्रदेश में पंद्रह साल हुकूमत की बीजेपी ने, जहाँ पे बड़े बड़े लीडरान इनके मौजूद हैं, जो आरएसएस का गढ़ माना जाता है, हैरत की बात यह है कि क्या बीजेपी के पास ऐसा कोई चेहरा नहीं था कि जो वहाँ पे जिसको वो उम्मीदवार बनाते। ये वाकई चौंकाने वाली बात है। बहुत सारे, ठीक है, अगर मान लीजिए शिवराज सिंह चौहान ने मना कर दिया था तो और लोगों को लेकर के आते, कोई यूपी से भेज देते, कहीं से कुछ करते, लेकिन ये न करके जो काम किया गया है वाकई ये चौंकाने वाली बात है और बीजेपी पर भी एक सवालिया निशान है। दूसरा ये कि जो बात ये कही जा रही है कि दरअसल ये एक हिंदुत्व का मैसेज देना चाहते हैं और पोलराइजेशन की सियासत कर रहे हैं, फ़िरका परस्ती की सियासत कर रहे हैं, तो वाकई ये बात सही लगती है। और फिर ये भी अब मध्य प्रदेश भोपाल में चल रहा है कि नर्म हिंदुत्व और हार्ड हिंदुत्व की वहाँ पे पॉलिटिक्स हो रही है, यानी दिग्विजय सिंह जो है वो नर्म हिंदुत्व हैं तो हार्ड हिंदुत्व जो है वो साध्वी प्रज्ञा ठाकुर हैं। बहरहाल बीजेपी को ये सोचना चाहिए कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रही। जी
मुमताज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
नाज़रीन, आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे डॉक्टर मुमताज़ आलम रिजवी साहब। नाज़रीन, हम फिर हाजिर होंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए MMC news India और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।